SPY UNIVERSE का थानोस कौन हो सकता है और एक पावरफुल विलन के लिए वाईआरएफ को किसे कास्ट करना चाहिए, सैफ अली खान या फिर आमिर खान। और वाईआरएफ की जो मेन मूवीज होगी जैसे कि मार्वल की इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम, तो अगर वाईआरएफ अपनी कोई ऐसी मूवी लेकर आए जिसमें पहले पार्ट में तो वो SPY UNIVERSE का विलन या कहे थानोस सारे स्पाइस को पेल दे और पार्ट टू में सारे स्पाइस मिलकर फिर एंड गेम की तरह लड़ने वाले हों, तो pathaan movie के एंड में हमें कंफर्म पता चल जाता है कि tiger 3 में हमें pathaan भी देखने को मिलेगा। दिवाली पर रिलीज होगी tiger 3 और जो क्रेज pathaan ने बनाए हैं और जो सीटियां तालियां पब्लिक ने टाइगर के कैमियो पे बजाई है, वैसे ही जब tiger 3 आएगी तो भाई थिएटर में तो आग लग जाएगी और जो रिकॉर्ड्स pathaan ने बनाए को सिर्फ टाइगर ही टक्कर दे सकता है। tiger 3 में हमें सबसे डेंजरस विलन इमरान हाशमी जो कि एक आईएसआई एजेंट के रोल में हमें दिखेंगे, उसी के साथ हमें pathaan का कैमियो भी नजर आने वाला है। और आपको नहीं पता तो tiger 3 की कास्ट में हमें विशाल जेठवा भी देखने को मिलेंगे जो कि विलन का रोल कर सकते हैं। अगर आपको पता नहीं है ये कौन है तो इस बंदे ने जो विलन का रोल किया था मर्दानी 2 में, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और एक था tiger movie में हमें रणवीर शौरी भी देखने को मिले थे जो कि टाइगर जिंदा है में तो नहीं थे, लेकिन अब उन्हें वापस से कास्ट कर लिया है tiger 3 मूवी के लिए। क्या हमें कबीर भी tiger 3 में देखने को मिलेगा? तो इसका ऑफिशियल अपडेट तो नहीं है, पर जिस लेवल की कास्टिंग tiger 3 की अभी तक है ये तो कंफर्म है कि भाई बॉक्स ऑफिस को फाड़ कर रख देगी। जिम हमें pathaan movie में पहाड़ से गिरते हुए दिखाया गया, लेकिन अगर हम pathaan movie में जिम के कैरेक्टर को एनालाइज करें तो pathaan movie में जिम का हर प्लान सक्सेसफुल होता है, बस एंड का उसका प्लान अनसक्सेसफुल हो जाता है और उसके बाद वो पहाड़ से गिर जाता है। जिम पूरी मूवी में pathaan को धोखा देता है और बहुत ही खतरनाक तरीके से माइंड गेम्स खेलता है और जो कैरेक्टर को इतना पावरफुल दिखाया गया है उसे एक मूवी में तो एंड नहीं करना चाहिए। तो जिम जो कि इतना टैलेंटेड और डेंजरस स्पाई है उसे इस मूवी में तो नहीं मारने वाली है वाईआरएफ। pathaan movie ने बहुत सारे रिकॉर्ड्स बनाए और बॉक्स ऑफिस पर कमाल कर दिया। pathaan की सक्सेस सेलिब्रेट करने के लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई थी जहां पर जॉन, दीपिका, srk और डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद भी मौजूद थे। जब सिद्धार्थ आनंद से पूछा गया कि क्या pathaan 2 आएगी तो सिद्धार्थ आनंद ने कंफर्म किया कि pathaan 2 जरूर आएगी और पहले मैं War 2 कंप्लीट करूंगा, उसके बाद pathaan 2 पर काम शुरू करूंगा। वाईआरएफ की War 2 जिसमें हमें कबीर का नेक्स्ट मिशन भी देखने को मिलेगा और ये मूवी भी सिद्धार्थ आनंद ही डायरेक्ट करने वाले हैं। इस मूवी में हमें शायद जिम की बैक स्टोरी भी पता चल सकती है और अगर War 2 की स्टोरी को आगे बढ़ाया गया तो हमें इसमें pathaan और टाइगर का कैमियो भी देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें तो वाईआरएफ के इस SPY UNIVERSE को और भी बड़ा बनाया जा सकता है और शायद हमें आगे भी न्यू स्पाई की इस यूनिवर्स में एंट्री देखने को मिल सकती है। मुझे लगता है कि SPY UNIVERSE के लिए सबसे बेस्ट एंट्री होगी विद्युत जामवाल की। जिस टाइप का एक्शन वो करते हैं अलग ही मजा आता है और बहुत ही टैलेंटेड एक्टर है जो कि स्पाई के रोल में काफी अच्छे लगेंगे। वाईआरएफ को विद्युत जामवाल को जरूर मौका देना चाहिए। और pathaan movie में कर्नल लूथरा ने pathaan को एक फाइल दी थी जिसमें एक्स रो एजेंट और सोल्जर्स की डिटेल थी ताकि pathaan नई टीम बना सके और उस टीम का नाम है जेओसीआर। तो चांसेस भी है कि फ्यूचर में कोई न्यू एंट्री भी हमें SPY UNIVERSE में देखने को मिल सकती है। अब अगर हम आगे के विलन की कास्टिंग की बात करें तो कई लोग ये कह रहे हैं कि संजय दत्त को एज अ विलन कास्ट करना चाहिए, लेकिन अब संजय दत्त को हमने इतनी सारी मूवीज में एज अ विलन देख लिया है कि अब उनको देखने में बिल्कुल मजा नहीं आता। वाईआरएफ को कोई ऐसा कास्टिंग करना चाहिए जो कि SPY UNIVERSE का थानोस बन सके, जो SPY UNIVERSE का हिला के रख दे, ओ सॉरी सॉरी SPY UNIVERSE को हिला कर रख दे। मेरे अकॉर्डिंग तो वाईआरएफ को आमिर खान, सैफ अली खान या अर्जुन रामपाल या फिर साउथ सिनेमा से विजय सेतुपति को आगे कास्ट करना चाहिए।
अगर Y R F Aamir Khan को एज विलन कास्ट कर ले, जैसे कि विक्रम मूवी में सूर्या को कास्ट किया गया, तो SPY UNIVERSE को एक तगड़ा विलन मिल सकता है। और अगर हमें तीनों खान से एक मूवी में देखने को मिल गए तो भाई बॉक्स ऑफिस पर जो तबाही आएगी उसे कोई नहीं रोक पाएगा। तो आपको क्या लगता है कि कौन सा एक्टर विलन के लिए अच्छा रहेगा और कौन से एक्टर की न्यू एंट्री होनी चाहिए, आप हमें कमेंट्स में बताएं। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और मूवीज रिलेटेड कंटेंट देखने के लिए हमारे चैनल फिल्म दुनिया को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.